वेलकम बैक स्टूडियर्श हम लोग पढ़ रहे हैं 20 सदी का विश्व इतिहास इसका तीसरा पार्थ हम लोग पढ़ रहे हैं जिसमें हमने रूस की ग्रांगती पढ़ ली है और अब हम पढ़ने वाले हैं सोवियत संग का गठन तो चलिए शुरू कर लेते हैं रूस में सोवियत संग जो गठन हुआ इसको बनाया गया यह बहुत ही महत्वपून गठना मानी चाती है जिसने बीसवें शतार्थी में वैश्विक राजमितियां कि ग्लोबल पॉलिटिक्स पर और समाज पर बहुत ही इससे दुनिया बहुत ज़्यदा प्रभवावी थी इसकी बैक्राउंड क्या थी रूसी क्रांती पहले तो अक्तूबर 1917 में बोल्शेविक पार्टी जो थी जज़ा कि हमने पहले पढ़ा शांती भूमी और रोटी का नारा उन्होंने दिया था इसके तहर उन्होंने विद इंदा में उनका ये नारा था कि हम सोविय संका गठन करेंगे। साथ में वहाँ पर ग्रह युद्ध हुआ था बोल्शेविकों की सत्ता के खिलाब भी वहाँ पर बहुत से समूते जो संगश कर रहे हैं। जब 1917 में बोल्शेविक पार्टी ने यहाँ पर अपर अपर अप जब यहाँ थी वहाँ थी वहां थी वह एक तरीके सी अंस्टेवल भी रही उसके विस्तार के लिए एक यहाँ पर जो ग्रह युद्ध था बहां थी महत्वपून बाना चाहता है। यहाँ कि बॉल्शेविक जो थे जिन्नोंने चान ने को लट्वितिय को हरा करके वहाँ करना शुरूर किया था, बहुत से लोग वहां पर उनके भी विरूती थे, उनके खिलाब यहां पर शुरू हो गया ग्रहयुदू, ऐसे में इमापर 1922 में गठन हुआ सोवियस संग का, तो सोवियस संग का ओपिशल गठन जो हुआ, 1922 में हुआ था, 30 दिसंबर ने तो रूस के बहुत सारे गंडराजे थे, बहुत सारे चोटे-चोटे गंडराजे थे, उनको मिला करके एक संग बनाया गया, उसे सोवियस संग पहा लिया था, तो प्रारंबिक स 10 से जो थे गंडराजे में रूसी सोवियत के, उते फैडरल सोशल रिपबलिक कहा जाता था, इनको यूक्रेइन, बेलारूस, जोजिया, यह इसके शुरुआती सद्द से थे, सोवियस संग थे, तो संविधान इनका क्या था, 1924 में सोवियस संग का गठन हुआ, 1924 में इनक जो बताया था, तो यह जो संविधान था, एक संगीय प्रणाली को सापित का था, हम लोग कलेक्टिवली काम करेंगे, जिसमें हर गंडराजे को स्वायत कता था, कुछ आजादी थी, और कुछ सत्ता केंडरी सरकार के पास, जैसे हमारे भारत में बहुत सारे राजे हैं, सं तो कुछ राइश होते हैं, हमारे राजे सरकारों के पास होते हैं, कुछ केंडरी सरकार के पास होते हैं, एक संवर्ती सूची है, जिसमें दोनों के राइश शामिल होते हैं, जिस पर दोनों काम कर सकते होते हैं, तो कुछ-कुछ ऐसा ही आप उसार को समझ सकते हैं, कि उनक संग जो था यह एक दलियर राजय था यहां पर Communist Party थी पूरी तरह से उसने कंट्रोल कर लिया था उसके opposition कोई पार्टी नहीं थी जैसे हमारे यहां तो बहुत सारी पार्टी है बीजेपी है गौर्मेंट यहां पर कॉंग्रेस है आप है समाजवादी पार्टी है वहां पर कोई पार्टी नहीं थी सिर्फ एक Communist Party थी के नाम से उसके अलाबा महाँ पर कोई Political Party नहीं थी पूरा का पूरा Soviet संग एक ही दलकारा थी था तो सम्विधान के हिसाब से सारी की सारी शक्ति सोवियत के माधियम से जनता के प्रतिनिदियों के पार्टी जो नारा था के सारी शक्ति सोवियत के पास तो वही चीजी यहां पर होगी जो वहां के लोकल परिश्रत थी उनके पास सारी की सारी जो जनता थे जनता की जो रिप्रजेंटेटिटिव थे जो वहां से च कि यह में आज पर सोविय संगने समाजी करन और योजन आधारित अर्फर वस्ता पार्ण जिसमें सभी प्रम कुद्धयोग और संसाधन सारे की सारे नेशनलाइज हो गए सभी कि सरकारी हो गए सब कोच सब सब चीजों पर सरकार काधिकार हो गया तो इस पराली के ताहित 5 साल की योजनाय बनाए गई जो कि industrialization के लिए क्रशी उत्पादन के लिए बढ़ाने के लिए efforts करती थी, क्रशी उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रयास करती थी और अध्योगी की करन को बढ़ाने के लिए प्रयास किया करती थी, ऐसी पांच-पांच साल की योजने बनाए थी अब इनके सामने चुनोतियां क्या हैं सोवियस संग के सामने सबसे पहले चुनोती थी उनके सामने ग्रहय युद्ध तो ग्रहय युद्ध चल रहा था वहाँ पर रश्या में तो सोवियस संग को आर्थिक और सामाजिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था, जिसने की बोजन की कमी उनकी समस्या थी, और द्योगिक अवसंगरचना की बरबादी हो रही थी, सामाजिक असंतोष फैला हुआ था, तो ये सारी की सारी समस्याओं उनके सामने थी, तो इ लोगों को सप्रेस करने की कोशिश कर रहे थे, लोगों की बात को दबाने की कोशिश कर रहे थे, और उन्होंने बड़ी तेजी से। उन्होंकी इंडुस्टिराइजएशन को yay लगु किया, और जब किसी की पर्सनल चीज को इचीनी जाती है और कहा जाता है कि अब यह सरकारी है, इसको आप अकेले यूज नहीं करेंगे, सब लोग यूज करेंगे तो उसको बड़ी तकलीफ होती है, तो वही समस्या वहां पर आई लोगों के माना वद्धिकार जोते हो चीन लिएग अब इसने लिएक सामय वादी विचारधारे का पचार होने लग गया, अब सामाजी देहेंगे, सामयवादी विचारधारा का पचार होने लग गया अब सामाजिक और आर्थिक पईवतन आए तो सोविय संग में शिक्षा, विज्ञान और तकनिकी विकास ने बहुत प्रगति एक टाइम में अच्छी प्रगति की हलाकि इसके साथ ही सामाजिक का संतोष बढ़ता रहा वहा करता है कि सोविय संग का गठन हुआ था बीजवी सदी में यह बहुत ही महतपून आति हाथ इक्षंट था क्योंकि जब सोविय संग का गठन हो गया तो इसने क्या किया जितने भी देशों में कोई अंदुलन चल रहा था उसको इन्होंने सपोर्ट किया सामयवादी विजा ढ़ा बना बहुत देशों की विचाल्धरा बर्दी बहुत देशों में रालियृतिक बदलावाई इसकी वज़ाज से ना केकि वल रूज के भीतर वल्कि दुनिया बर में राजनितिय वस्ताब गहराई से पपाव पड़ा यह एक नई रालणितिक विवस्ता की शुरूब इसलिए कोई अमीर नहीं होना चाहिए, कोई गरीब नहीं होना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखते हुए समाज में समाज इक और आर्थिक परिवतन किये जा रही थी, और इसके साथ ही सोविया संकी जो स्थापना हुई, इसने वैश्विक शांती संतुलन में भी बहुत म मेहत्पून रूप से देखा जाता है, तो निया में बहुत सी जगाओ उपर इसकी वज़े से चांती भी हो गई थी, अब सोविया संका निर्मान और शुरुवाती वर्षों की बारे में आपके सिलेवस में बताया गया है तो जब इसका निर्मान हुँग अभी सुई शद रख खड़ापी, जिसमें जार किशासन का अंत हुआ था, उस वक्त रूस की फैनेंशल कंडिशन, पॉलिटिकल कंडिशन बहुत खड़ापी, फरवरी 1917 में पहली बार जार निकोलस दोख उनके पद से हाटाया गया था और वहाँ पर एक अस्थाई सरकार बनी थी, टेंप सारे विरोधी समों थे, उन सबने आपस में यहाँ पर विरोध करना इनके खिलाफ शुरू कर दिया, ग्रह योधी चल गया, अब यह संगर्ष जो था, यह सोवियर सासन की स्थिता के लिए, और इसके विचारों के संग्रक्षन के लिए बहुत जरूरी था, ताकि सोवियर संग का गठन हुआ, तो 30 दिसम्बर 1922 को रूसे सोवियत फेडरल सोशलिस रिपब्लिक में तुसे RSFSR का गठन हुआ, यूक्रेन, बेलारूस और जोर्जिया में मिलकर के संग के रूप में सोवियर संग की स्थापना, यानि कि शुरूवाती देश कौन-कौन से थे यहाँ संग्रेश संग्रजना को स्थापित किया, कैसी होगी hoi संग्यव्स्ता होगी, यह बात कहीं गएатив नई आतिफ नीति का ऐलान किया, New Economic Policy, तो इसके तहट छोटे व्यवसाइज हो थे उनको निजी स्वामितु की अनुमती दिए, छोटे-छोटे जो काम है तो आप परस्टनल लग सकते हैं, लेकिन जो बड़े काम है वो सारे कि सारे सरकारी हो, छोटे-छोटे किसी की बिजनस ह किसी की छोटी सी इंडस्ट्री है तो उसे पस्तनली रख सकता था, बाकि जो बड़े-बड़े इंडस्ट्री थी, जो बड़े-बड़े किसान के जो खेत थे, वो सब कुछ सरकार के पास आगया, सब का जराष्ट्य करंट हो गया, इसे अर्थ वबस्ता में सुधार हुआ, खादे उत्पादर ने रद्गी हुई, राजी तेग धाचा कैसा था यहां का एक दलीय राजे था जैसा कि अभी-बड़े मैंने आपको बताया, कम्यूनिस्ट पार्टी ने पूरा कंट्रोल किया हुआ था, पूरा नियंट्रंट किया हुआ था, और सोवियतों के माधियम आपको इस पर काम करना है, आपको इस पर काम करना है, आपको सलेरी मिलेगी, इस तरीकी से किसानों में जमीन बाटी गए। अगर जोसेफ स्टालिन का, यहां पर उधाए होगा हुआ इसके बाद जोसेफस स्टालिन वे सब्सक्शारे यहां पर धीरे-दीरे पार्टी में स्टॉंग होती चलेगा ही और 1928 में वो पार्टी के लीडर बन गः पार्टी के पार्टी के तरमफ बन गए। तो स्टालिन ने अपनी नीतियों के माध्यम से सोवियसंग में बड़ी तेजी से इंडस्टियलाइजेशन लेकर किया आए और साफ में प्रिशिस आमोही की करन यान कि बहुत सारे किसानों को इन जमीन का इसाल आट कर दिया यहां पर आप लोग खिती करेंगे जो रहे दनियों आएगा वो हम लेंगे उसमें से आपको सेलरी देंगे इस तरह की कायकम इनोंने लगू कर थे साफ ने कुछ पात-पात साल वाली योजनाए बनाई 1928 में स्टाइल ने पहली पास साल की योजना के शुरू आट की जिसका मकसद था अध्योगी की करन को टेगी से बढ़ा था तो इन योजनाओं में सोवियसंग की जो अध्योगी क्षम था थी उसको बढ़ाने में काफी हेल्प मिली लेकिन इसकी वज़ासे भारी मानव लागत दिया बहुत ज़्यादा यहां पर खर्चा आ रहा था तो सोवियसंग का निर्मान जो था उसके शुरूवाती साल जो थे वो बहुत ही एकिहा के लिए आंदुलन चल रहे थे महां बहुत सी जगह उपर सामयवादी विचारधारा के स्थापना हुए शुरूवाती सालों में जो आर्थिक सामाजिक और रालनितिक पईवतन हुए थे सोवियसंग के विकास के लिए और उसके वैस्ट्रिक प्रभाव में बहुत ही महत् रालनितिक गटनाओं के वज़े से विक्सित हुआ था समीधान एकडम से नहीं बना था कई हिस्सों में बना कई उसमें सुधार हुए तो इस समीधान सोवियसंगी रालनितिक संविचना अधिकारों और कर्पवियों को परिभाशित करने के लिए बहुत महत्वपून माना करें। खाता सुधान पाता कि को वज़े समीधान करता था कि कि थाए कि स्थापना कैसे होगी था सु इस कि होगा इसकी इस जाहोगे एसकी धूटीज क्या होगी यह सारी की सारी बाते तो सोवियसंग बता है चाहित अगे हम हाप सं içen,"auf रंट ठामलम हुआ पहला पेरा 1924 में 30 दिसंबर 1924 को जब संकी स्थापना हुई तो 1924 में इसको परिद किया गया, ठीक है, यह संविधांस विया संगी संगिया संगशना को स्थापित करता था किया हमारी संगिया होगी उसके नीचे चुटी-चुटी सरकारी होगी, वह सब इसके मामले में काम करेंगी, और बहुत से गंडाजियों के अधिकार होगा, कर्तवियों को निर्धारिद करता है, इतने भी गंडाजी हैं, उनके क्या कर्तविय होंगे, उनके अधिकार होंगे, यह सब चीजे में निर्धारिद कर दीते, उसके बाद 1936 में दूसरा संविधान आया, जो कि जोसेफ स्टाल में सोवियस्तन का अधूसरा आया 1936 में पूरे 12 साल के बाद, जो कि सालिन का संविधान कहा जाता है, यह संविधान दालनिती का अधिकारों को तुरा सा एक्सेंड करता था, पॉलिटिकल राइज को, जो भी लीडर से अधिकार बढ़ रहे थे, और नावरिकों के लिए ब पॉलिटिकल रहे थे, यह संविधान सोवियस्तन की इस्थाई था यह जो परमनेंसी के लिए और उसके विकास के लिए नया धाजा बढ़ान करता था, तो तीन संविधान आया थे, पहला संविधान आया 1924 में, दूसरा आया 1936 में, और तीस आया 1937 में, अर संविधान के प्रमक तट्व क्या क्या थे, पहला तो संगी अधाचा, जिसमें एक तेंदर सरकार थी और उसके नीचे कुछ गणराजे थे, कुछ शेटो का वठल किया गया था, स्वायत अपर इंडिपेंडन्ट होते हैं, जिनके उपर किजी का कोई कभजा नहीं होता है, तो हर गणरा करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें को मद्दाता अधिकार दिया गया, सभी वोट कर सकेंगे, चुनाव में भागीदारी कर सकेंगे, और सारो जनिक असहमती व्यक्त करने का अधिकार दिया गया, कि आप अगर किसी चीज से असहमत है, तो आप अपनी डिसेग्रीमेंट को रिस्टर करा सकें, हालांकि व्यावाहारी क्रूप से सभी राजनिति कतिविदिया कम्यूनिस पार्टी के मियंत्र, यह बातें समीधान में लिखी हुई थी, लेकिन अगर देखा जा तो जितनी भी पॉनितिकल एक्टिविटिज थी सारी किसारी कम्यूनिस पार्टी के कंट्रोल में हुआ करती अब यहां की आर्थिक नीतियों के बारे में बात करें तो सोविय संका समीधान जो था एक योजना आधारी तर्ट के वस्ता का समासंकर था तुम पुरा प्लैनिंग बेस्ट एक एक एकोनोमी लेकर के आए थी लोग जिस राजने, जिसमें राजने सभी प्रमोकुद्यों और संसाधनों का राष्ट्रिय अकरण करा, नेशनलाइजेशन कर दिया, मतब सारी के सारे उद्योग, सारे के सारे रिसोर्से, सरकारती है, लेकिन इनको इस्तिमाल सभी कर सकते हैं, तो इससे स्वमिकों के अधिकारों के रक्षा करने, और उत्पादन में व्रधी के लिए इसकाई योजनाओं का कार्यानमन की अक्तम, ये किया गया कि शमिकों के अधिकार, मल्दूरों के अधिकारों की रक्षा हो, और उत्पादन में व्रधी हो, नागरिकों को सभी नागरिकों को शिक्षा का अधिकार था, स्वाष्य का अधिकार था, और काम करने का अधिकार वहाँ पर दिये गया, अब समीध्धान के पभाँ शाहसन को मजबूत ही मिल वेल, जीमिनिस पार्टी के विखकार लुट्य कि एक ही पार्टी रवी लोगों के पास चूज करने का कोई अप्शन ही नहीं बचा, आत्रिक विकास हुआ, सम्विधान की नीतियों की वज़े से सुविया संग में बड़ी तेजी से इंडस्टियलाइजेशन हुआ और योगी करन हुआ, जिसकी वज़े से आत्रिक विकास म स्वास्ते सेवाओं में सुधार के लिए काफी पहले थी जिससे सोविये समाथ में काभी बड़ा भी आया है, लोग शिख्षित होने लगे, स्वास्ते के लिए लोग कंसरन होने लगे, लेकिन इससे जगतिकत स्वतनत्रता पर अंकुष लगे, लोगी पर्सनल इंडिपें सुधार काभे इससे जदें, लेकिन काम्मन रहेय थी जिसक्रम शिख्षक्रम के लन्हितक में मतहन दस्तावेज था जिसने राजिकी राजिक संगर्चना को निर्धारीटिचे तो ली राजिक संग्लचना काईचbirds लगाने संगिये व्वास्तानी देंlot, सबको उनिकार दि काम करने की गारंटी देंगे, और सामाजिक संग्रिचना कि कोई अमीर नहीं है, कोई गरीब नहीं है, सभी किसे भी इकुल है, इस तरह का शक्चत उनलोग ने रधारित किया, इसके विभिन ने संस्कर्ण, हमने तीन संस्कर्ण पड़ेश होगी है कि समीधान किन में, ताइम समय के साथ अलाग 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 चेंजिस आते रहें, हलाके यह समीधान राजनेतिकादिकारों और व्यक्तिकाद स्वतनतिता को सीमित काता था, इस समीधान की वज़े से वह लोगों के राजनेतिकादिकार सीमित होते थे, व्यक्तिकादिकादिकार सीमित होते थे, आजा में भी काफी तभाब डालता रहा, सारी दुनिया पर इसका असर पड़ता रहा एक बीच में बात आई थी बिटा के लेनिन के मृत्ती हो गई थी और स्टालिन महाँ पर डीडर बन गए तो क्या हुआ था उस ताइम पर उसको हमें स्टाइनल पर तो व्लादी में लेनिंग रूसिक रांगती के जो कि प्रमुखनेता थे और सोवियर संग के संस्थापकते इनकी मृत्य हो गई 21 जन्वरी 1924 को इनकी मृत्य बाद सोवियर संग के भविषय के लिए एक बहुत ही महत्मूर मोर्ण लिया गया जिसमें की जोसेफ स्टालिन को लीडर चुना गया धीरे धीरे लेनिन की जब मृत हो गई 1924 में तो स्वास्ते समस्या होगी वेजर से दिरे बिगडने लग गई थी उन्हें कई स्ट्रोक्स आए जिससे उनकी शारी रिक और मानसिक शंतान की मान से उनकी फीजिकल मेंटल अबिलटी कम होती चली गई दिरे दिरे उनकी ब्रत्य हो गई उसे पहले उन्होंने राजनिती से सन्याश ले लिया था लगा बहुत कम एक्टेव होगा करते थे तो राजनिते विचाद अब लेनिंग में अपनी मौट से पहले राजनिते विरास सक्षे संबने कि महाधपूर विचार ले थी जो किसतारा की राजनिती यहां पर होँनी चाहिए उन्होंने पत्र में स्टालिन को पार्टी के महा सचिभ के पस से कि इनको हटा दिया जाए लेकिन उनकी मौत हो गई और उसके बार इस पत्र को लोगों ने इग्णोर कर दिया, किसी ने देखा नहीं, किसी ने सिरिल सिर्शी नहीं दिया, और यहां से स्टालिन जो है, जैनिन की मौत के बार सोविया संग में एक सप्ता संगश्र गया कि कौन उनका उत्तरा दिकाली होगा, इसको वहां की लीडर की सिर्ट मिलेगी, तो जिसमें बहुत से पार्टी नेता शामिल थे, जैसे कि लियोन टोष्टी, रिवोरी जिनो विये, लेव कामेनो, लेकिन इन सब में से करते-करते धीरे-धीरे स्टालिन ने पूरा अपना होल्ड बना लिया, जो कि वह पॉलिटिकली बहुत ही ज़्यादा बाकी सबके मुकाबे स्किल्ड था, एक्सपर्ट था और रणने थे के माज़न से, उसने प्लैनिंग भी कि पार्टी में अपने प्रभवाब को उसने बढ़ाना शुरू कर दिया, तो महासचिव के रूप में उस व्हादे, उसकी बाद स्ट्रालिन ने पार्टी की संग्रिचनात ते उसको दुबारा से पुन अलगटिक की दुबारा से सारी पाद्र बाटे और उनके अपने पार्ठ किसम अठक थे, उनको तो पक्ड दे दिये, बाकी सबको आँसे हटा दिया, और साहप में एकल कि इसकी मजबूती के लिए नए नीतिया और नए कायक्रम लागो कर दिया अब पॉलिटिकल सिनेरियो क्या था टॉस्की का निश्कासन हो गया 1927 में टॉस्की को पार्टी से यहां से निकाल दिया स्टालिन ने और अफिरकार 1929 ने देश से भी बहार निकाल दिया टॉस्की स्टालिन के प्रमुक विरोधियों में से एक स्टालिन का विरोध करते थी इसलिए उन्हें पहले पार्टी से निकाला और देश से भी निकाल दिया और उनके निश्कासन ने स्टालिन की सितिको और मजबूत कि जब टॉस्की को वहां से निकाल दिया जो कि उनके विरोधी थे तो अपने अपने स्टालिन मापा स्टॉंग हो गए तो केंज के पथिक पथिपदे था इनकी निंदा करते थे उनको चुप कराने के लिए दवन की नीती अपना ही आस्तप की नीती अपना ही लोगों को दबाते थे, उनको डराते थे उन्होंने राजनितिक विरोधियों, बुद्ध जीवियों और अन्य वर्गों के खिलाफ बड़े पैमाने पर अभियान चला, बहुत अभियान चला हुआ अपने विरोधियों के खिलाफ, और जो लोग उनकी निंदा करते थे, उन सब के ही खिलाफ चला देते खेती है किसी की परस्नल लगी है, इसकी वज़ा से मानाव संकत्थ पन हो गया, लोग कम हो गये महाँ पर, काम करने वाले लोग कम दिखने लगता है किसानों की व्यक्तिकत जमीनों के एकथा कर लिया, और सामों की क्रिशिघा का एक्रम शुरू कर दिया जिसे लाग को लोग पर वावे थो आपकी परस्नल जमीने खरीज ली गई और उनकी जगह पर आसले है, लोगों के परस्नल ख्यती उंचे ले ली गई जय सरकार में ले ली और कहां गया किस खेती पर बहुत से किसानों तक चली गई, तो निशकर्ष यही निकलता है कि लेनिन की मौत के बाद स्टालिन का उदय, सोवियसन के इतिहास में बहुत ही मैतपून और एक नकारात्म मोग था, स्टालिन अपी राजनितिक उचलता की वज़े से और रणनितिक योजनाओ की वज़े से पार्टी में सबसे शक्तिशाली हो गया था और आखिरका देश का सबसे बड़ा नेता बना था, लेकिन उसके शासन के दवरान सोवियसन समझो था, उसने अध्योगी की करण तो बड़ी तेजी से हुआ, लेकिन जो वहां के मानव थे, उनकी अधिकारों का उनलंगन हुआ, उनके उपर बहु करणे पार से जाएगी तो हमे तकलीफ हो रही है, यह चीज़े हों यह देखे और बहुत लम्बा था और मुझे लगता है के आपके पूरे से लेबद में सबसे लमबा पार यहां पर खतम हो गया है, आगे के पार छोटे-छोटे हैं, उनको बहुत जल्दी-जल्दी कर ले कहीं कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट स्रेक्षर में पूश सकते हैं, अदरवाइस डिवाइस करते रहे हैं, पेपर के लिए बढ़ते रहे हैं, पेपर आपके आपके बहुत नजदी है, आपकी परिशाओं के लिए धे-शारी शुपकाम नहीं, और चैनल बेट अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो बहुत जल्दी से कर लीजिए, हब आगे दिया है, जाहिन, जाय भारत.